भारतीय रेलवे में चलती रेल को झंडी दिखाने वाले के पास हमेशा दो झंडी क्यों होती हैं? इसके साथ ही वह ये भी देख रहा होता है कि कहीं किसी डिब्बे में कुछ गड़बड़ तो नजर नहीं आ रही, इसलिए उसके एक हाथ में हरी झंडी जबकि दूसरे हाथ में लाल झंडी होती है। हरी झंडी दिखाने का मतलब है कि सब कुछ ठीक है और लोको पायलट ट्रेन को लेकर आगे बढ़ते रहें। एक इलेक्ट्रिक कार को फुल चार्ज करने के लिए कितने यूनिट बिजली की जरूरत होगी? इलेक्ट्रिक कार फुल चार्ज करने में 28 यूनिट बिजली खर्च होती है। ऐसे में अगर ईवी चार्ज करने का खर्च प्रति यूनिट नौ रुपये रहता है तो एक वाहन को चार्ज करने के लिए दो सौ बाईस रुपये खर्च होंगे। मोबाइल में कैमरा लेफ्ट साइड ही होता है। क्यों बैक कैमरे को स्मार्टफोन के लेफ्ट साइड में देने के पीछे की सबसे बड़ी वजह लैंडस्केप मोड है। दरअसल जब तस्वीरें लैंडस्केप मोड में लेते हैं उस समय कैमरे के ऊपर उंगलियां नहीं जाएं, इसलिए इसे हमेशा लेफ्ट साइड में दिया जाता है। वहीं दूसरी तरफ इसे लेफ्ट साइड में होने की वजह से इसके ऊपर बार बार उंगलियां नहीं जाती हैं। डायमंड रेलवे क्रॉसिंग क्या है? यह किस स्टेशन क्षेत्र में पाड़ी डी एचता है? भारत का रेल नेटवर्क काफी बड़ा है। इसके बावजूद कहा जाता है कि डायमंड क्रॉसिंग एकमात्र नागपुर में ही है। ये डायमंड क्रॉसिंग नागपुर में संप्रीति नगर स्थित मोहन नगर में है। शेर और अन्य जानवर जो कभी मंजन नहीं करते, उनके दांत कभी भी खराब क्यों नहीं होते हैं? यह कोई पक्की तरह नहीं कह सकता कि मंजन करने से दांत ठीक रहते हैं। और बदबू तो किसी आदमी पर निर्भर है कि वह इसे बदबू मानता है कि नहीं। आपके नाम पर कितने सिम हैं? इस पोर्टल के जरिए आप सेकंड्स में चेक कर सकते हैं कि आपके नाम पर कितने सिम हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले H T T P S आस सांचर साथ ही dot gov dot I N ओस पर जाना होगा। यहां पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। किसी प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति की सुरक्षा के लिए सीक्रेट सर्विस के लोग किस हद तक जा सकते हैं? यह एक मिनट में 850 राउंड फायर करने में कैपेबल होते हैं। इनकी रेंज 500 मीटर तक होती है। सेकंड कमांडोज के पास सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल होती है। बुलेट प्रूफ जैकेट पहने रहते हैं, जिसका वजन 2.2 केजी होता है। मरे हुए इंसान को जिंदा करने का प्रयोग करने वाला डॉक्टर कौन था? इस सन की डॉक्टर का नाम संतोष पोल है। वह छह कत्ल का आरोपी है, जिसमें पांच महिलाएं और एक पुरुष हैं। वह महाराष्ट्र के सतारा जिले में डोम नामक जगह पर रहता था और वही पास में ही एक अस्पताल में काम करता था।
ट्रेन को कैसे करते हैं चालू डीजल इंजन? ट्रेन को चालू करने के लिए किसी भी तरह की चाबी की जरूरत नहीं पड़ती है, लेकिन इसे रिवर्स करते समय अलग से हैंडल लगाते हैं। इसे चाबी भी कह सकते हैं, इसके बगैर ट्रेन को गति देना मुश्किल है। इसके अलावा कुछ ट्रेन इंजन को चालू करने के लिए लीवर या हैंडल की जरूरत पड़ती है। क्या सीट बेल्ट न पहनने पर कार का एयरबैग नहीं काम करता है? आपकी कार किसी हादसे का शिकार हो रही है तो कार में एयरबैग नहीं खुल पाएगा। ज्यादातर गाड़ियों में सीट बेल्ट तब तक काम नहीं करता जब तक सीट बेल्ट आपने नहीं पहना होता है। ज्यादातर कार में हादसे के समय ही एयरबैग तभी खुलते हैं जब कार में यात्री सीट बेल्ट लगाकर बैठे होते हैं।